हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की रेसिपी में ना मैदा, ना बेसन, ना भरने की झंझट और ना ही तलने के लिए तेल की ज़रूरत। बस एक चम्मच तेल ही लीजिए और पूरे परिवार के लिए नाश्ता बना डालिए। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मात्र एक चम्मच तेल से आज का नाश्ता तैयार होगा। इसको जानने के लिए वीडियो को पूरा पूरा ज़रूर देखें और यदि मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो इसके लिए सबसे पहले हमें एक आलू चाहिए। जी हाँ, आज हम नाश्ता बनाएँगे मात्र एक आलू से। इस आलू को मैंने छील लिया है, धो लिया है। अब इसे कद्दूकस करेंगे, यानी कि इसको ग्रेट करेंगे। पूरे एक आलू को ग्रेट कर लिया है मैंने, देखिए इस तरह से। अब इसे दो से तीन पानी से इसको धो देंगे। इससे क्या होगा कि इसका सारा स्टार्च निकल जाएगा और एक खिला खिला सा लगेगा। अब एक मिक्सिंग बाउल लेंगे, उसमें एक कटोरी आटा डालेंगे। जी हाँ, मैंने कहा था ना मैदा नहीं डालेंगे, आज आटा से बनाएँगे और ये काफ़ी टेस्टी बनेगा। देखिए मैंने धो लिया है आलू, अब इसको भी इसी में डाल लेंगे। अब इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज है, इसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है और इसको भी इसमें डालेंगे। एक मीडियम साइज़ का टमाटर है, इसका मैंने गूदा निकाल दिया है, यानी कि बीच का हिस्सा निकाल दिया है और इसे भी बारीक बारीक काट लिया है, इसको भी इसमें डालेंगे। और कुछ धनिया पत्ता, इसके टेस्ट को और बढ़ाने के लिए यहाँ पर हरी मिर्च, आप यहाँ पर कम या ज़्यादा हरी मिर्च ले सकते हैं, जैसा तीखा आप पसंद करते हो आप वैसा ही यहाँ पर डालिए। अब कुछ मसाले, एक चम्मच जीरा लिया है मैंने, इस जीरा डालने से टेस्ट इसका बहुत अच्छा आएगा, तो इसको स्किप बिल्कुल भी ना कीजिएगा। और एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर लेंगे, इससे हमारा जो नाश्ता बनकर तैयार होगा ना वो काफ़ी टेस्टी बनेगा और हेल्दी भी। अब एक चम्मच यहाँ पर कुटी हुई लाल मिर्च मैंने डाली है और यहाँ पर हाफ चम्मच अमचूर पाउडर। आपको आपके पास यदि चाट मसाला हो तो आप वो भी डाल सकते हैं, यदि वो ना हो तो आप अमचूर पाउडर डालें, यदि ये भी ना हो तो नींबू भी डाल सकते हैं। और स्वाद के अनुसार नमक और एक चम्मच सूजी। जी हाँ, ये एक चम्मच सूजी से ही ये नाश्ता काफ़ी क्रिस्पी तैयार होगा। अब इन सभी को इसी तरह से ड्राई मिक्स कर लेंगे। यदि नींबू भी आपके पास ना हो तो आप यहाँ पर दही भी डाल सकती हैं। बस थोड़ा सा चटपटा लगता है, थोड़ा सा खट्टा, हल्का हल्का खट्टा आता है, तो ये काफ़ी स्वादिष्ट लगता है। अब इसे थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक स्मूथ बैटर तैयार करेंगे। पानी आप एक साथ न डालें, थोड़ा थोड़ा पानी डालें, जिससे कि ये बहुत अधिक पतला ना हो। देखिए इसी तरह से हमको घोल तैयार करना है। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। देखिए इस तरह से हम बैटर तैयार कर लेंगे।
बैटर तो हमारा तैयार हो गया है, लेकिन इसमें कलर नहीं आया है। बिना कलर का तो मज़ा ही नहीं आएगा। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने कश्मीरी मिर्च ली है, छोटा चम्मच से एक चम्मच कश्मीरी मिर्च और हाफ चम्मच हल्दी पाउडर। अब इसको इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होगा कि हमारा जो, मेरा मानना है कि अगर भोजन बहुत अधिक खूबसूरत दिखे तो वह खाने में भी काफ़ी स्वादिष्ट होता है। तो अब यहाँ से पाँच से छः ब्रेड का स्लाइस लेंगे। यहाँ पर मेरा वाइट ब्रेड है, आप यदि ब्राउन ब्रेड लेना चाहें तो आप वो भी ले सकती हैं। अब देखिए हमारा घोल तैयार था, वो फूल भी गया है। अब इसे एक बार मिक्स कर लेंगे इसी तरह से। अब एक ब्रेड का स्लाइस लेंगे और इसमें इसको डिप कर देंगे, दोनों तरफ से डिप कर देंगे और ऊपर से थोड़ा सा इसके ऊपर यहाँ ऐसे ऐसे चढ़ा देंगे चम्मच की सहायता से। अब इसको इसी तरह से चम्मच से लेके और एक तवा गरम कर लिया है मैंने, वहाँ पर एक चम्मच तेल डाला है। देखिए इसी एक चम्मच तेल से हमारा पूरा नाश्ता बन जाएगा और हमें जान डालने की ज़रूरत भी नहीं है। अब इसको धीरे से इसके ऊपर डाल देंगे, फैला लेंगे और आंच जो है वह मीडियम ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखेंगे और बहुत अधिक स्लो भी नहीं रखेंगे। इस नाश्ते में बहुत अधिक तेल की ज़रूरत नहीं पड़ती है। देखिए तेल सब अलग-अलग हो गया है। आप चाहें तो इससे भी कम तेल में बना सकती हैं। ये काफ़ी टेस्टी, काफ़ी क्रिस्पी और काफ़ी चटपटा लगेगा। आप एक बार इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करें। देखिए हमारा उलट पलट कर मैंने इसे सेंक लिया है, कितना बढ़िया कलर आया है इसका और काफ़ी क्रिस्पी बनकर भी ये तैयार हुआ है। अब इसी तरह बाकी के बचे हुए जो स्लाइस है वो सबको उसमें डालकर बारी-बारी से सभी को हम लोग बना लेंगे। ये देखिए एक साथ तवा आपका जितना बड़ा छोटा हो उसी के अकॉर्डिंग डालें, एक साथ तीन चार भी इस पे आ जाता है और बारी-बारी से बनाकर हम इसमें प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए अब ये सर्व करने के लिए बिल्कुल भी रेडी हो गया है। ये देखिए देखने में इतना खूबसूरत लग रहा है तो खाने में कितना मज़ा आ जाएगा। अब इसे आप हरी चटनी या टोमेटो केचप या दही किसी के संग भी इसको परोस सकती हैं और परिवार को खिला सकती हैं और उनसे तारीफ़ पा सकती हैं। देखिए वाह, क्या खूबसूरत दिख रहा है, खाने में ये कितना टेस्टी होगा। आप चाहें तो इस घोल में, यानी कि हमने जो आटे का घोल बना रखा था ना, उस घोल में भी छोटा-छोटा और भी सब्जियों को ऐड कर सकती हैं, इसे और भी हेल्दी बना सकती हैं और बच्चों को दे सकती हैं। इसे बनाकर आप बच्चों को टिफ़िन में भी आराम से दे सकती हैं, बच्चे बड़ी खुशी-खुशी खाएंगे। ये हेल्दी भी है, बहुत अधिक ऑयली भी नहीं है, तो इसे बच्चों को आराम से टिफ़िन में दे सकती हैं और ये टेंशन ख़त्म हो जाएगा कि अब अगले दिन बच्चों को क्या टिफ़िन दें।
तो आप लोग इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। एक बार फिर से मेरे वीडियो यदि पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।